तीसरा, बंगलूरू, कोयमबटूर और द्योगिक प्रदेश बंगलूरू करनाटक की राजधानी है और कोयमबटूरू पडोसी राजे तमिलनाडू का प्रमुक और द्योगिक केंद्र है दोनों शहरों के बीच एक लंबी पट्टी में उद्योगों का विकास हुआ है यहाँ प्रदेश कपास का मुख्यूत पादक शेतर है अता यहाँ के आसपास के गाउं वह शहरों में छोटे छोटे वस्तर निर्माण के इंद्र चलते रहे हैं पूरे देश का 20% धागा तमिल नाडू में बनता है और केवल कोयम बटूर में सूती वस्तरी की इंक्यानवे मिले हैं इस प्रकार इस ओद्योगिक प्रदेश में सूती वस्तर उद्योग की प्रधानता है बंगलूरू कई कंपनियों के नाम से जाना जाता है पिछले दो दर्शकों में बंगलूरू, भारत के प्रमुक कम्प्यूटर और सुचना उद्योगों के केंद्र के रूप में विक्सित हुआ इसके लावा यहां बस की बोड़ी, काज के समान, चीनी मिट्टी के बर्तन, सूतिवस्त, रेल के डिब्बे बनाने के उद्योग है इस उद्योगिक प्रदेश के चन्नाई शेतर में पेट्रोलियम सैंत्र, सेलम में लोहा इसपात वा उर्वरक का कार खाना है सूचना प्रद्योगी की सूचना तक निकी आज बहुत महत्तोपूर होती जा रही है आज की वास्तविक्ता है की कमपनी के काम 24 घंटे संचालित हो रहे हैं या कैसे सैयुक्तराज अमेरिका के नियुःक और भारत के बंगलूरु की कुछ सौफट्योए कमपनियों ने समझोता किया है वे नियुःक में दिन के समय ऑफिस में कम्प्यूटर सौफट्योएर पर काम करेंगी तब भारत में रात होगी और अपने कारे दिन की समापती के बाद वे अपने काम के परिणाम बंगलूरू भेजेंगे जब नियॉर्क में रात होगी तो भारत के बंगलूरू में दिन होगा और उसी सौफ्ट्रेयर पर भारत में आगे का काम हो रहा है पूरे विश्व में इस तरह के शिफ्ट में काम करने के कई रास्ते हैं इस प्रकार वे समवाद और कारे साथ साथ करते हैं या इस प्रकार से हैं मानों दोनों आजुबाजु के कारयलों में बैठे हुए हो वर्तमान में यह उद्योग भूम अंडली हो गया है प्रद्योगी की राजनीती सामाजिक आर्थिक परिवर्तन के कारण ऐसा हुआ है मुख्य कारक जो इस उद्योग की अवस्थिती को निर्धारित करते हैं वे संसाधन उपलब्धता लागत और अवसनरचना है चौथा गुजरात और द्योगिक प्रदेश इस प्रदेश में दो प्रमुख शहर एहमदाबाद और बड़ोदरा इस्तित है इसलिए इसे एहमदाबाद और बड़ोदरा अध्योगिक प्रदेश भी कहा जाता है इसके प्रमुक औद्योगिक केंद्र जामनगर, राजकोट, सूरत, बडोधरा, खेडा, आणंध, भरूच और गोधरा है आहमदबाद में सूती वस्तर की सरवाधिक मिले है सूरत में हीरे की कटिंग, सोना चांदी के जेवर और वस्तर के उद्योग विक्सित है आणंध में डेरी उद्योग प्रमुक है एहमदबाद में इंजिनेरिंग सेमाल, इलेक्ट्रोनिक्स, सॉफ्ट्वेर, दवाईया, आधी के कार खाने है पाचवा, छोटा नागपूर और द्योगिक प्रदेश इस उद्योगिक प्रदेश का विस्तार पश्यम मंगाल से लेकर दामोदर घाटी, सिंग भूमी एवं ओडिशा तक है इसलिए से राउल केला जमशेदपूर उद्योगिक प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है सिंग भूमी का छेत्र लौ एस्क, तामबा, यूरेनियम, मैगनीज आधी के लिए तो दामोदर घाटी कोईला के लिए जानी जाती है यही कारण है कि इस शेत्र में लौह इसपात उद्योग का विकास जमशेदपूर, बोकारो, दुर्गपूर, राउलकेला, बर्नपूर में हुआ है इस श्यत्र में भारी इंजिनेरिंग उद्योग राची में, उर्वरक उद्योग सिंद्री में, सिमेंट कारखाना डाल्मिया नगर्वा जपला में इस्तित है चटवा विशाखा पटनम गुंटूर अध्योगिक प्रदेश यह उध्योगिक प्रदेश विशाखः पटनम जीले से लेकर प्रकाशम जीले तक की श्टित है? इस प्रदेश में विखसित होने का कारण विशाखः पटनम तथा मचली पटनम के बंदरगाह हैं गोदावरी घाटी में पेट्रोलियम पदार्थ वा कोईला मिलते हैं और इस कारण यहां लोह इस्पातकार खाना इस्थापित किया गया है विशाका पटनम में हिंदुस्तान शिप्यार्ड लिमिटेट के इस्थापना की गई है जहां पोत बनते हैं इस प्रदेश में चीनी उद्योग, वस्त्र उद्योग, जूट उद्योग, कागज उद्योग, उर्वरक उद्योग, इंजीनियरिंग उद्योग विक्सित हुए हैं विशाका पटनम विजयवाडा, विजयनगर, राजामुंदरी, गुंटूर, एलूर, आधी उद्योगिक केंद्र हैं सात्वा गुडगाओं, दिल्ली, मेरट, उद्योगिक प्रदेश दिल्ली के आसपास के शहरों, गुडगाओं, फरीदाबाद, मोदिनगर, मेरट, अंबाला, मथुरा, सहारनपूर, नोएडा, कुरुक्षेत्र, करनाल, पानिपत, आधी तक इस प्रदेश का विस्तार है, यहाँ प्रदेश खनिस्त्रोतों से काफी दूर है आता एलक्ट्रोनिक्स, मोबाईल, खेल के समान, बिजली के समान, होजियरी, ट्रैक्टर, साइकिल, कृशी उपकरन, आगरा और दोगिक शेत्र में काच और चमडे के उद्योग, मतुरा में तेल परिशकरन उद्योग, फरीदाबाद में इंजिनिरिंग उद्योग, सहारन पूर में कागा जुद्योग का विकास हुआ है, गुड़गाओं में प्रमुकुद्योग आटो मोबाईल, वस्र निर्मान, इलेक्ट्रोनिक्स अमान, बिजनस प्रोसेस आउट्सोर्सिंग के हैं आठवा, कोलम, तिर्वनंथ पुरम उद्योगिक प्रदेश, यह उद्योगिक प्रदेश केरल के छोर पर इस्थित है, इसका विस्तार तिर्वनंथ पुरम, कोलम, अलपुज्या, एर्नाकुलम, तथा चित्रूर जिलों में है यह प्रदेश देश के खनिश प्रदेशों से काफी दूरिस्थित है, अता इन शेत्रों में क्रिशी उद्पादों के आधार पर उद्योगों का विकास हुआ है इन उद्योगों के अत्रिक्त सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, रबड उद्योग, कागज उद्योग, मचली आधारित उद्योग, नारियल रेशे के उद्पादों से संबंधित उद्योग, सीमिन्ट उद्योग और तेल परिशकरन उद्योग इन प्रदेशों मेहें